So friends once again very warm welcome to all of you दोस्तों, आपके अपने educational YouTube channel trade with AK पे। जी हाँ फ्रेंड, ये वीडियो हमने स्पेशली बनाई है कि गोल्ड की नेक्स्ट मूवमेंट क्या होने वाली है। आप में से बहुत सारे गोल्ड के लोगों ने हमें कमेंट करके बताया कि सर नेक्स्ट मंथ या नेक्स्ट 45 डेज गोल्ड की क्या मूवमेंट होगी, इस बारे में एक वीडियो दीजिए। और मैं आपको प्रॉमिस करता हूं फ्रेंड, इस वीडियो में हमने फंडामेंटल को ध्यान में रखा है, हमने इस वीडियो में सेंटिमेंट्स को ध्यान में रखा है और हमने इसमें टेक्निकल्स को भी ध्यान में रखते हुए ये बताने की कोशिश की है कि नेक्स्ट मंथ तक गोल्ड की मूवमेंट क्या हो सकती है। सो, इससे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड, Trade with AK का ये जो यूट्यूब चैनल है ये डेली एनालिसिस देता है फ्रेंड, और इस यूट्यूब चैनल पे डेली एनालिसिस आपको मेजर करेंसीज, बीटीसीज पे, यूएस ऑयल पे और एमसीएक्स गोल्ड एंड सिल्वर पे मिलती है फ्रेंड, जिसकी एक्यूरेसी 80 टू 90% जाती है। आप कोई भी वीडियो उठा के देख लो, जैसा सुबह बताया जाता है फ्रेंड वैसा मार्केट नेक्स्ट 24 आवर्स में करता है। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और डेली अपडेट्स के लिए आप इस यूट्यूब चैनल पे बने रह सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं फ्रेंड कि आज ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर है, सैटरडे का दिन है और नेक्स्ट वीक की गोल्ड की मूवमेंट क्या बन सकती है। तो देखिए फ्रेंड, इसके लिए मैं सबसे पहले आपको इकोनॉमिक कैलेंडर पे ले जा रहा हूं फ्रेंड। नए वीक की शुरुआत ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर को होगी, यानी कि मंडे को होगी फ्रेंड। मंडे को मार्केट में कोई बड़ी खबर नहीं है, लेकिन अगर हम ट्यूसडे को देखें फ्रेंड तो यूनाइटेड स्टेट डॉलर में consumer confidence and jolts job opening की न्यूज आने वाली है, जिसकी वजह से यूनाइटेड स्टेट डॉलर में आपको इंपैक्टेड मिल सकता है फ्रेंड। ये जो हफ्ता है फ्रेंड, ये बहुत ही मैसिव हफ्ता होने वाला है। ये मैसिव ड्रास्टिक मूवमेंट मार्केट में देखने को मिलेगी, क्योंकि अक्टूबर महीने की 30 तारीख को फ्रेंड, यानी कि वेडनेसडे को यूनाइटेड स्टेट डॉलर में ADP non farm employment change, advance GDP quarterly reports है friend and advance GDP price index quarterly report, ये सारी आने वाली है फ्रेंड। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड, थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर को जीडीपी की जो रिपोर्ट है इसमें यूनाइटेड स्टेट डॉलर जो है फ्रेंड वो 3% का एक्सपांशन एक्सपेक्टेड कर रहा है। यानी कि फ्रेंड इस रिपोर्ट को अगर मैंने पूरी तरीके से स्टडी किया तो ये पता चलता है कि यूएस की जीडीपी जो है वो ऑलमोस्ट 3% के एक्सपांशन के साथ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है फ्रेंड। यानी कि यूनाइटेड स्टेट डॉलर जो है जीडीपी के मामले में पॉजिटिव हो सकता है फ्रेंड। थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को आप अगर देखें तो अगेन यूनाइटेड स्टेट डॉलर में कोर पीसीई की न्यूज है फ्रेंड, यानी पर्सनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर्स की न्यूज है। और इस न्यूज की अगर हम बात करें फ्रेंड तो इसके अंदर भी जो डाटा है वो ऑलमोस्ट पॉजिटिव डाटा आता हुआ दिखाई दे रहा है। और आपको याद है फ्रेंड कि लास्ट थर्सडे अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम का डाटा पॉजिटिव रहा था, उसका एक सिम्टम्स यहां तक दिखाई दे रहा है कि इस हफ्ते भी अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम का डाटा पॉजिटिव हो सकता है। और जैसा कि आप जानते हैं friend, first of November Friday है और फॉरेक्स का फेस्टिवल है, यानी कि नॉन फार्म पेरोल की न्यूज है।
अगर हम यहाँ पे जीडीपी को देखें फ्रेंड, पीसीई को देखें और उसके अकॉर्डिंगली अगर हम नॉन फार्म पेरोल को देखते हैं फ्रेंड, तो सितंबर महीने में यूनाइटेड स्टेट ने फ्रेंड लेबर मार्केट में जो डाटा कलेक्ट किया है वो almost two lakh fifty four thousand यानी कि two hundred fifty four thousand plus उन्होंने जॉब्स की डाटा को कलेक्ट किया फ्रेंड, जो कि अपने आप में एक अच्छी अचीवमेंट मानी जा सकती है। और इस वजह से फ्रेंड जो इस हफ्ते का नॉन फार्म पेरोल है वो भी यूनाइटेड स्टेट डॉलर के लिए पॉजिटिव आता हुआ नजर आ रहा है। तो ओवरऑल अगर आप इनकी स्टडी करोगे फ्रेंड तो इससे आपको यह पता चलेगा कि नेक्स्ट वीक जो है वो यूनाइटेड स्टेट डॉलर के लिए फंडामेंटली बहुत अच्छी वीक मानी जाती है फ्रेंड। लेकिन आपको याद होगा फ्रेंड कि नवंबर महीने में यूनाइटेड स्टेट डॉलर में मॉनेटरी पॉलिसी की भी न्यूज आने वाली है। सो, जैसा आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि उसका जो नेक्स्ट वीक होगा फ्रेंड, वहां पे एट्थ ऑफ नवंबर फ्राइडे को यूनाइटेड स्टेट डॉलर में फेडरल फंड रेट की न्यूज आने वाली है, यानी कि एफओएमसी की मीटिंग है। और ये जो इस हफ्ते का डाटा होगा फ्रेंड ट्वेंटी एट्थ ऑफ से लेकर जो आपको करीब करीब एक से दो नवंबर तक का जो डाटा मिलेगा फ्रेंड, इसमें यूनाइटेड स्टेट डॉलर अगर अच्छा परफॉर्मेंस करता है तो बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज है कि यूनाइटेड स्टेट डॉलर जो है फ्रेंड वो अपने इंटरेस्ट रेट को 25 बीपीएस से लेकर 50 बीपीएस तक एक बार फिर से कट कर सकती है। तो देखिए इन खबरों के हिसाब से अगर आप गोल्ड के बारे में बात करें फ्रेंड, तो अगले हफ्ते अगर यूनाइटेड स्टेट डॉलर अच्छा परफॉर्मेंस करता है तो गोल्ड आपको छोटा सा एक बियरिश करेक्शन लेता हुआ मिल सकता है। लेकिन उसका नेक्स्ट वीक अगर मॉनेटरी पॉलिसी में 25 से 50 बीपीएस का interest rate United State dollar कम करता है फ्रेंड, तो गोल्ड आपको फिर से एक बार बुलिश होता हुआ मिल सकता है। अब हम चलते हैं फ्रेंड कुछ वेबसाइट्स पे, जैसे कि कॉइनडेस्क पे अगर हम जाते हैं फ्रेंड, तो कॉइनडेस्क का प्रेडिक्शन है कि अगले एक महीने में गोल्ड जो है वो 2850 का रेट ले सकता है और नेक्स्ट थ्री मंथ में फ्रेंड ये 3102 के लेवल को भी क्रॉस कर सकता है। और अगर आप यहाँ पे प्रेजेंट अगर एनालिसिस को देखें फ्रेंड, तो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को इसका जो डेली हाई है फ्रेंड वो 2767 का है और डेली लो 2653 का है। और ये जो हफ्ता एंड होगा फ्रेंड, यानी कि फर्स्ट ऑफ नवंबर फ्राइडे को देखेंगे तो 2758 से 2743 के बीच में दिखाई दे रहा है। यानी कि कॉइनडेस्क का ये कहना है कि नेक्स्ट वीक जो है फ्रेंड वो साइडवेज कम बियरिश हो सकता है, बट ओवरऑल जो मोमेंटम रहेगा वो बुलिश होने के चांसेस हैं। अब मैं आपको ले चलता हूं फ्रेंड इन्वेस्टिंग डॉट कॉम में technical analysis, technical indicators, moving average and summary क्या कहती है फ्रेंड। तो देखिए यहाँ पे मैंने यूनाइटेड स्टेट डॉलर के साथ गोल्ड का टेक्निकल एनालिसिस लगा रखा है फ्रेंड। अगर हम इसे 30 मिनट्स के चार्ट पे देखते हैं तो 30 मिनट्स के चार्ट पे फ्रेंड इंडिकेटर्स भी इसको स्ट्रॉन्ग बाय बता रहे हैं, समरी बाय बता रही है, मूविंग एवरेज बाय बता रहा है। अगर हम इसे आवरली चार्ट में देखते हैं तो भी ये स्ट्रॉन्ग बाय है। अगर हम इसे फाइव आवरली चार्ट में देखते हैं फ्रेंड तो भी बाय है।
डेली टाइम फ्रेम पर भी बाय है, वीकली पे भी बाय है एंड मंथली पे भी बाय है। यानी कि टेक्निकल जितने भी इंडिकेटर्स एंड ऑक्सीलेटर्स हैं फ्रेंड, ये इसे शॉर्ट टर्म से लेके लॉन्ग टर्म में बुलिश मोमेंटम ही बनाते हुए दिखाई देते हैं। अब हम चलते हैं फ्रेंड कि लाइट फाइनेंस में अगर हम एलिट वेव थ्योरी के अकॉर्डिंगली गोल्ड की नेक्स्ट मोमेंट क्या होने वाली है फ्रेंड, तो you can see it here twenty fifth of October से फर्स्ट ऑफ नवंबर के बीच में एलिट वेव क्या कहता है फ्रेंड, तो यहाँ पे यही बताया जा रहा है, मेन सिनेरियो यह कहता है कि 2601 से अगर ऊपर मार्केट है तो 2880 और 3000 का लेवल अगले तीन महीने में आप देख सकते हैं फ्रेंड। और अगर इससे नीचे मार्केट है तो 2468 और 2356 का लेवल भी आप देख सकते हैं। लेकिन अगर हम इसमें फोर आवरली टाइम फ्रेम को देखें फ्रेंड, तो लाइट फाइनेंस कहता है कि फोर आवरली टाइम फ्रेम पे इसकी फिफ्थ वेव चल रही है और 2880 का लेवल गोल्ड आगे ले सकता है फ्रेंड। अगर हम इसे डेली टाइम फ्रेम पे देखते हैं तो भी आपकी फिफ्थ वेव जो है वो 2880 के लेवल पे बनती हुई दिखाई दे रही है। अगर हम वीकली टाइम फ्रेम देखते हैं फ्रेंड, तो 2880 से 3000 का लेवल भी इसका बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ओवरऑल एलिट वेव थ्योरी इससे बहुत ज्यादा स्ट्रांग बुलिश मोमेंटम मानती है और गोल्ड जो है फ्रेंड अभी भी अप ट्रेंड को कंटिन्यू कर सकता है। अगर हम कमिटमेंट ऑफ ट्रेडर की रिपोर्ट देखते हैं फ्रेंड, जो रिपोर्ट आपको ट्रेडिंग, ट्रेडिंग स्टार वेबसाइट पे देखने को मिलेगी और ये लेटेस्ट रिपोर्ट है फ्रेंड, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर की लेटेस्ट रिपोर्ट अगर हम देखें तो नॉन कमर्शियल का डाटा कहता है कि लॉन्ग पोजीशन बनाने वाले कॉन्ट्रैक्ट्स हैं 371,813 का कॉन्ट्रैक्ट है फ्रेंड, और सेलिंग का जो कॉन्ट्रैक्ट है फ्रेंड वो ओनली 75,609 का कॉन्ट्रैक्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि गोल्ड में जो लॉन्ग टर्म है फ्रेंड, जितने भी नॉन कमर्शियल हमारी तरफ बड़े कमर्शियल बैंक्स है फ्रेंड या जो बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है जो फॉरेक्स में ट्रेड करते हैं फ्रेंड, तो उन्होंने थ्री लाख सेवेंटी वन थाउजेंड यानी कि थ्री सेवेंटी वन थाउजेंड बाइंग की पोजीशन बना रखी है और ओनली 75,000 जो है सेलिंग की पोजीशन है। और अगर हम इसमें शॉर्ट टर्म देखें फ्रेंड, तो बाइंग की पोजीशन ऐड करने वाले 14,000 कॉन्ट्रैक्ट्स और ऐड हो गए फ्रेंड, लेकिन सेलिंग में सिर्फ 4,000 कॉन्ट्रैक्ट ऐड हुए हैं। तो ओवरऑल गोल्ड का जो short term and long term दिखाई देता है वो 64.8% बुलिश दिखाई देता है फ्रेंड, 13.2% ये बेयरिश दिखाई देता है। तो कुल मिलाकर फ्रेंड अभी तक के हम जितने भी डाटास को टेक्निकल देख रहे हैं, हम यहाँ पे एलिट वेव को देख रहे हैं, हम यहाँ पे फंडामेंटल्स को देख रहे हैं, कॉट रिपोर्ट को देख रहे हैं, तो गोल्ड जो है फ्रेंड वो ओवरऑल बुलिश दिखाई दे रहा है। अब मैं आपको ले चलता हूँ friend F X street dot com पे यहाँ पे क्या बन रहा है। तो gold trade sideways underpinned by heaven follow flows. तो इसका मतलब होता है फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं जियोपॉलिटिकल रिस्क जो बनी हुई है, और आज सुबह का लेटेस्ट न्यूज है फ्रेंड 26 अक्टूबर को कि इसराइल ने ईरान पे एक बार फिर एयर स्ट्राइक कर दिया फ्रेंड। तो ये सारी सिनेरियो से ऐसा लगता है कि गोल्ड जो है वो अभी भी बुलिश रहेगा। और आप अच्छी तरह जानते हैं फ्रेंड कि जब भी जियोपॉलिटिकल सिचुएशन वर्स्ट होती है तो गोल्ड को सेफ हेवन माना जाता है। और आप एफएक्स स्ट्रीट की अगर ये पूरी रिपोर्ट को ध्यान से पढ़े फ्रेंड, तो इसमें भी आप ये देख पाओगे कि गोल्ड की जो नेक्स्ट मूव है वो बुलिश ही रहने के चांसेस हैं। तो देखिए फ्रेंड, मैंने आपको कई अलग-अलग एंगल से बताने की कोशिश की कि गोल्ड का नेक्स्ट मूव क्या है, जिससे हमें यह पता चलता है फ्रेंड कि इसके अप ट्रेंड के चांसेस सबसे ज्यादा बनते हैं। अब आ जाते हैं फ्रेंड की Trade with AK, जिसने पिछले एक साल में गोल्ड की जितनी भी एनालिसिस बताई है फ्रेंड, ऑलमोस्ट माइंड मार्केट ने 80 टू 90 परसेंट वही किया है जो डायरेक्शन Trade with AK का ये यूट्यूब चैनल बताता है फ्रेंड। तो मैं आज भी अपनी एनालिसिस के अकॉर्डिंगली आपको बताने की कोशिश करता हूं कि गोल्ड में फ्रेंड जो मंथली चार्ट अगर आप देखोगे, ये मंथली चार्ट है फ्रेंड आपके सामने, और अगर देखिए जब किसी भी चीज का ऑल टाइम हाई आ जाता है फ्रेंड, तो फिर हमारे पास सिर्फ एक शस्त्र होता है, एक टूल होता है जिसे हम कहते हैं एलिट वेव थ्योरी फ्रेंड। और अगर मैं गोल्ड की शुरुआत मंथली टाइम फ्रेम पे 258 डॉलर से करता हूं फ्रेंड, तो यहाँ पे आप देखिएगा इसका फर्स्ट वेव यहाँ पे गया था, नीचे इसकी ये सेकेंड वेव थी फ्रेंड, और सेकेंड वेव के बाद एलिट वेव का प्रेडिक्शन होता है कि गोल्ड अपनी थर्ड वेव बनाने के लिए 1.618 का लेवल लेती है फ्रेंड, और ये लेवल ऑलमोस्ट देखिए उसने यहाँ पे कंप्लीट किया था। तो अगर मंथली टाइम फ्रेम पे गोल्ड ने अपने थर्ड वेव के लेवल को कंप्लीट किया है फ्रेंड, तो मेरा मानना है कि यहां से ये इसकी थर्ड वेव है, इसके नीचे ये फोर्थ वेव है, और फिफ्थ वेव जो होती है फ्रेंड उसका रूल होता है या तो वो थ्री के हाई को ब्रेक करे और या फिर वो 0.618 का लेवल ले। तो गोल्ड इस वक्त जहां पे खड़ा है फ्रेंड, वो एग्जैक्टली मंथली टाइम फ्रेम का वेव फिफ्थ जो है वो कंप्लीट करता हुआ दिखाई देता है। तो अगर ये वेव कंप्लीट कर रहा है फ्रेंड, तो क्या यहाँ से प्रोजेक्शन बन सकती है? तो मैं आपको बताऊं फ्रेंड, यहाँ से पॉसिबिलिटीज है कि गोल्ड थोड़ा सा बेरिश मंथली टाइम फ्रेम पे हो सकता है। और अगर हम कैंडल को थोड़ा एक्सपांड करके देखें फ्रेंड, और आपने अगर मेरा डेली बाइस का वीडियो यूट्यूब पे देख रखा है, तो उसके अकॉर्डिंगली फ्रेंड इस लास्ट मंथ की जो कैंडल है अभी इससे क्लोज होने में दो से तीन दिन का समय अभी भी बाकी है फ्रेंड। तो ये कैंडल का जो हाई गया है फ्रेंड 2758 का लेवल है, ये इस लेवल को जरूर ब्रेक करेगी और उसके बाद जाकर क्लोज करेगी, क्योंकि ये एक एक्सपांडेड रेंज कैंडल बनती है। ऐसे में अगर आप आरएसआई को देखें फ्रेंड, तो आरएसआई ऑलरेडी 82.5 के लेवल पे खड़ा है, ओवरबॉट जोन में खड़ा है फ्रेंड, जिसकी वजह से मंथली टाइम फ्रेम पे गोल्ड का जो है सेलिंग का प्रेशर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। बट ओवरऑल जो सिनेरियो फ्रेंड वो बुलिश सिनेरियो रहने के चांसेस है। अब मैं आपको ले चलता हूं फ्रेंड वीकली टाइम फ्रेम पे भी गोल्ड को अगर हम देखें तो ये ऑल टाइम बहुत ज्यादा हाई पे बना हुआ है फ्रेंड, और अगर ये बहुत ज्यादा हाई पे बना हुआ है तो सिर्फ एक टूल यहाँ पे काम करेगा जिसे हम एलिट वेव कहते हैं। तो एलिट वेव के अकॉर्डिंगली फ्रेंड यहाँ पे इंपल्स वेव की फर्स्ट वेव है, ये सेकेंड वेव है, फिर ये थर्ड वेव चल रही है फ्रेंड, इसके बाद फोर्थ वेव है और फिफ्थ वेव भी आएगी। तो मैं ये कैसे श्योरली कह सकता हूं कि ये थर्ड वेव चल रही है, and for that I will show you friend the fib extensions levels के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो आप यहां पे देखिएगा कि अगर हम फिब एक्सटेंशन लेवल को शुरू करते हैं, ये जीरो से लेकर यहाँ पे वन है फ्रेंड, और अगर नीचे मैं टू को कंप्लीट मान लेता हूँ तो देखिए वेव थ्री का रूल होता है वो आइदर 1.618 का लेवल लेगी फ्रेंड, जो वो लेवल ऑलमोस्ट ले चुकी है, और इसके बाद उसका दूसरा लेवल होता है फ्रेंड वन टू पॉइंट सिक्स one eight का लेवल, और ये लेवल जा रहा है 2794 पे। तो मेरा मानना है फ्रेंड एलिट वेव की थर्ड वेव कंप्लीट करेगी वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से two nine four, two nine seven four पे फ्रेंड, उसके बाद ये रिट्रेस करेगा और फिफ्थ वेव एक बार फिर इस लेवल को ब्रेक करती हुई आपको दिखाई देगी। तो यहाँ पे फ्रेंड अगर हम कंसीडर करते हैं कि क्या ये वेव थ्री है, तो थोड़ा मेरे एनालिसिस को ध्यान से देखिएगा फ्रेंड, क्योंकि अगर आपको एलिट वेव का नॉलेज नहीं है तो आप हमारे Personal Mentorship- बैच को ज्वाइन करके एलिट वेव का नॉलेज ले सकते हैं। और यहाँ पे अगर मैं इस वेव को थ्री वेव कंसीडर करता हूं तो आप इसके अंदर देखिए फ्रेंड, ये वेव वन है, ये वेव टू है, ये वेव थ्री अभी भी चल रही है, फोर वेव फोर के लिए मार्केट नीचे आएगा और वेव फाइव के लिए ये ऊपर के डायरेक्शन में जा सकता है। तो एलियट वेव थ्योरी के अकॉर्डिंगली फ्रेंड मार्केट जो है अभी भी बुलिश नजर आता है। और पिवट लेवल के हिसाब से अगर हम देखें तो गोल्ड जो इस वक्त दिखाई दे रहा है फ्रेंड, ये रेसिस्टेंस फोर का लेवल है twenty four, twenty seven fifty one पे स्टैंड है। तो यहाँ से माइट भी ये छोटा मोटा करेक्शन डाउन ट्रेंड में ले सकता है फ्रेंड, बट अगर इसने पिवट का रेसिस्टेंस फोर लेवल ब्रेक किया तो रेसिस्टेंस फाइव का लेवल 2952 पे है, यहाँ तक भी जाने के चांसेस बनते हैं। तो गोल्ड को बुलिश, अ, मूव करने के लिए फ्रेंड अभी इस वक्त थोड़े चैलेंजेस नजर आ रहे हैं। आरएसआई ओवरबॉट में है, गोल्ड पिवट लेवल पे खड़ा है, फिफ्थ वेव कंप्लीटेड मानी जा रही है फ्रेंड मंथली टाइम फ्रेम की। तो इन तमाम चीजों को देखते हुए वीकली टाइम फ्रेम जो दिखाई देता है फ्रेंड वो इस वक्त थोड़ा सा सेलिंग साइड का बनता हुआ दिखाई देता है, बट ओवरऑल जो सिनेरियो है वो बुलिश सिनेरियो आपको देखने को मिल जाएगा। अब मैं बात करता हूं फ्रेंड डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली गोल्ड में क्या होने वाला है। तो अगर आप मेरे स्क्रीन को ध्यान से देखें फ्रेंड तो आरएसआई जो है वो यहाँ से डाउन ट्रेंड में जा रहा है और गोल्ड का जो स्विंग है फ्रेंड वो हायर हाई बना रही है, यानी कि यहाँ पे बियरिश डाइवर्जेंस बनता है। तो आरएसआई इसे सेलिंग के प्रेशर के अंदर बता रही है फ्रेंड, यानी कि बेरिश डाइवर्जेंस बनता हुआ दिखा रही है, जिसकी वजह से गोल्ड में थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर देखा जा सकता है। और अगर मैं यहाँ पर भी एलिट वेव के अकॉर्डिंगली बात करूँ फ्रेंड तो you can see it here, यहाँ से एलिट की ये वन वेव है, ये टू वेव है, ये इसके बाद थर्ड है, ये फोर्थ है और ये फिफ्थ वेव बनती हुई नजर आती है। अगर हम इसके इंटरनल स्ट्रक्चर्स को चेक करते हैं फ्रेंड तो you can see it here, यहाँ से अगर ये थर्ड वेव बन रही है और फोर्थ के लिए मार्केट नीचे आता है तो फिफ्थ वेव का रूल है फ्रेंड, आइदर वो थर्ड वेव के हाई को क्रॉस करती है जो वो ऑलमोस्ट कर चुकी है, या वो 0.618 का लेवल लेती है और ये लेवल जो है एग्जैक्टली 2854 पे बनता हुआ नजर आता है। तो मेरा मानना है फ्रेंड कि अगले हफ्ते, दो हफ्ते, तीन हफ्ते में गोल्ड जो है फ्रेंड वो का लेवल जरूर क्रॉस कर सकता है। अब अगर मैं थोड़ा सा आपको और आगे ले जाऊं फ्रेंड इसमें पिवट लेवल्स के अकॉर्डिंगली, तो आप मेरे चार्ट पे देख सकते हैं कि पिवट लेवल रेसिस्टेंस वन जो है, यानी कि 2722 का जो लेवल है ये गोल्ड ब्रेक कर चुका है, कैंडल बुलिश है फ्रेंड, और 2811 का जो रेसिस्टेंस टू का लेवल है ये पिवट के अकॉर्डिंगली मार्केट ले सकता है। तो ओवरऑल डेली टाइम फ्रेम का जो सिनेरियो कहता है फ्रेंड, गोल्ड अभी भी बुलिश होगा और 2711 से लेकर फ्रेंड 2850 के लेवल तक ये जाते हुए आपको मिल जाएगा। मैं इस वीडियो के अंत में आपको ये जरूर बताऊंगा फ्रेंड कि ऊपर के तरफ इसके टारगेट्स पॉइंट क्या होंगे और अगर ये करेक्शन करता है तो नीचे की तरफ इसके रिट्रेसमेंट के पॉइंट्स क्या-क्या होंगे। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट होगी फ्रेंड कि वीडियो के अंत तक आपको बने रहना है। मैं आपको एक बार फिर से याद दिला दूं फ्रेंड कि Trade with AK अभी तक 60,000 से ज्यादा लोगों को फॉरेक्स एजुकेशन दे चुका है ऑनलाइन एंड ऑफलाइन फ्रेंड, और हमारी प्रेजेंस इंडिया के अलावा 16 कंट्रीज में इस वक्त है। 16 कंट्रीज से लोग हमारे एजुकेशन को ले रहे हैं फ्रेंड। और ऐसी एजुकेशन अगर आप भी लेना चाहते हैं फ्रेंड तो हमारा सबसे यूनिक बैच है Personal Mentorship बैच, जो फिफ्थ ऑफ नवंबर से शुरू होने वाला है। इस बैच के अंदर अगर आप अपने आप को एडमिशन दिलवाते हैं फ्रेंड तो ओवरऑल ट्रेडिंग की 360 डिग्री का जो नॉलेज है ये आपको दिया जाता है। इसके अंदर हम बहुत डीप में demand supply, Elliott wave theory, SMC, ICT, technical and fundamental analysis and order flow and footprint chart, और इसके साथ एक नया टॉपिक है फ्रेंड वाइकॉफ trading strategy. ये सारी चीजें आपको 45 डेज में दी जाती है। तो इसका रजिस्ट्रेशन लिंक यहाँ पे दे रखा है friend. If you are interested to be a professional trader in this market तो you must click the link given below, जो कि Personal Mentorship के लिंक है फ्रेंड। और अब मैं आपको ले चलता हूं फ्रेंड कि शॉर्ट टर्म में गोल्ड का सिनेरियो क्या बनता है। तो अगर हम डेली टाइम फ्रेम से फोर आवरली टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं फ्रेंड, तो फोर आवरली टाइम फ्रेम पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप नोट कीजिएगा कि गोल्ड ने ऊपर जाकर ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर तो यहाँ पे बनाया था, लेकिन नीचे आकर इसने कोई भी change of character four hour पे नहीं दिया है। तो इसका मतलब फ्रेंड गोल्ड में अभी भी सेलिंग प्रेशर नहीं बन रहा है। और अगर मैं वापस यहाँ पे देखूं तो मार्केट ने फिर बुलिश डायरेक्शन में ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर दे दिया है, तो इसका मतलब गोल्ड का अप ट्रेंड अभी भी कंटिन्यू रहने के चांसेस हैं। अगर इसके अंदर हम एलिट वेव थ्योरी के हिसाब से देखें फ्रेंड, तो this is our wave one, wave two, wave three, wave four and still wave five जो है वो अभी कंप्लीट नहीं हुई है। वेव फाइव का रूल है फ्रेंड, या तो वो थ्री के हाई को ब्रेक करेगी या वो 61.8% का लेवल अचीव करेगी। तो थ्री का जो हाई है फ्रेंड वो 2759 पे बनता है, और अगर इसने 61.8% का लेवल लेना है फ्रेंड तो इस लेवल के लिए गोल्ड को जो मूव करना होगा वो जीरो से थ्री के बीच में फिर एक्सटेंशन लगाएँगे, फोर के नीचे लाके ड्रॉप करते हैं फ्रेंड, और यहाँ पे आता है 0.618 का लेवल, जो कि तकरीबन 28.05 के लेवल पे बनता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो मेरा मानना है फ्रेंड, गोल्ड का जो इस हफ्ते की मोमेंट होगी उसमें फर्स्ट टारगेट इसका 2759 होगा, और ये टारगेट भी अगर बुलिश एग्रेशन में किया फ्रेंड तो 2804 का लेवल भी गोल्ड आपको नेक्स्ट वीक में लेता हुआ मिल जाएगा। और मॉनेटरी पॉलिसी जो है फ्रेंड, इसके दो हफ्ते बाद है, आफ्टर टू वीक्स है, तो उसमें अगर यूनाइटेड स्टेट डॉलर अपने इंटरेस्ट रेट को कम करता है तब तो गोल्ड 2800 का लेवल जरूर ब्रेक करेगा। अब आ जाइए फ्रेंड, देखते हैं कि जो मंडे से दिन शुरू होने वाला है, यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर से फर्स्ट ऑफ नवंबर के बीच में क्या होने वाला है। तो मैं आपको बता दूँ फ्रेंड, फोर आवर का जो ट्रेंड है वो बुलिश ट्रेंड है। गोल्ड ने यहाँ पे एक बुलिश ऑर्डर ब्लॉक दे रखा है फ्रेंड, जहाँ से इसकी बाइंग की पॉसिबिलिटी बनती है। ऊपर की तरफ अगर हम देखें तो यहाँ पे एक बियरिश ऑर्डर ब्लॉक दे रखा है। सिमिलरली अगर हम इसके अंदर नोट करें फ्रेंड, तो यहाँ पे ऊपर की तरफ एक लिक्विडिटी ग्रैब एरिया भी दे रखा है, जहाँ से लिक्विड ग्रैब करके इसके बियरिश करेक्शन करने के चांसेस बनते हैं। और नीचे की तरफ आ जाए फ्रेंड, तो नीचे की तरफ भी यहाँ पे सेल साइड लिक्विडिटी का जोन दे रखा है। अगर मार्केट पहले सेलिंग में आता है फ्रेंड, तो इसका बुलिश एग्रेशन आप देख सकते हैं। अगर इसके अलावा हम यहाँ पे देखें फ्रेंड, तो एक बहुत ही परफेक्ट फेयर वैल्यू गैप, जिसे करेक्शन करने के लिए मार्केट के नीचे आने की पॉसिबिलिटीज बनती हुई दिखाई दे रही है फ्रेंड। और अगर मैं आपको यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट की लेवल बताऊँ फ्रेंड, तो ये एक इंपॉर्टेंट की लेवल है जहाँ से multiple time support and resistance लिया गया है, यानी कि 2740 के ऊपर अगर मार्केट रहता है फ्रेंड, तो ये एक बुलिश मोमेंटम बना सकता है। तो मेरा मानना है फ्रेंड, जैसे कि अभी आपने देखा कि ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर को इजराइल ने ईरान के ऊपर फ्रेंड कुछ स्ट्राइक्स किए हैं, जिसकी वजह से जियोपॉलिटिकल टेंशन जो है वो थोड़ी सी बढ़ गई है। इसीलिए मेरा मानना है फ्रेंड कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर को जब गोल्ड का मार्केट ओपन करेगा तो माइट भी पॉसिबल है ये गैप अप के साथ कर सकता है और 2750 का 8 का जो लेवल है फ्रेंड, ये जरूर आपको ब्रेक करता हुआ मिल जाएगा। और अगर मार्केट ने किसी कारण से रिट्रेसमेंट नीचे की तरफ किया फ्रेंड, तो 2740 से ये एक बार बाय में जा सकता है, या फिर 2733 या फिर नीचे की तरफ 2717 का जो लेवल है फ्रेंड, यहाँ से भी गोल्ड बुलिश हो सकता है। तो ओवरऑल ये जो वीडियो फ्रेंड, इसमें मैं आपको लास्ट में कंक्लूजन बताना चाहूँगा फ्रेंड, गोल्ड के रिट्रेसमेंट के चांसेस 30% है, ओनली 30% चांसेस है कि ये बियरिश होगा फ्रेंड। और इसका अगर बियरिश मोमेंट होता है तो 2715 का इसका पहला सपोर्ट लेवल है और इसका जो दूसरा सपोर्ट लेवल है फ्रेंड वो है 2685 का लेवल है। ये लेवल तक गोल्ड की रिट्रेसमेंट आपको देखने को मिल सकती है। इसके नीचे जाने के चांसेस बहुत कम है फ्रेंड, बट मेरी प्रिडिक्शन कहती है कि 70% चांसेस है कि गोल्ड अभी भी बुलिश रहेगा और ऊपर की तरफ इसके जो टारगेट है वो फर्स्ट टारगेट है 2758 का लेवल है फ्रेंड। सेकंड टारगेट है इसका 2850, अ, 2853 का टारगेट है फ्रेंड। इसके अंदर अगर मैं आपसे कहूं तो वो टारगेट मुझे समवेयर 2853 का मिल जाएगा। और 2850 की 3 के लेवल को भी अगर गोल्ड ब्रेक करता है फ्रेंड तो फिर इसका नेक्स्ट टारगेट बनता है 2990 का। तो कुल मिलाकर फ्रेंड ये एनालिसिस कहती है कि गोल्ड का जो नेक्स्ट 30 टू 45 डेज का मूवमेंट है वो बुलिश होने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा बनती हुई नजर आ रही है। तो इस वीडियो में फ्रेंड आपको जितनी भी बातें मैंने बताई, आप अगर इस तरीके की बातों को डेली समझना चाहते हैं और मार्केट के 360 डिग्री एंगल को समझना चाहते हैं फ्रेंड, तो अभी तक अगर आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड तो फ्री एनालिसिस आपको डेली दी जाती है। इस चैनल को आपको सब्सक्राइब जरूर कर लेना चाहिए। Every morning before opening the market friend आपके सामने 10 अलग-अलग करेंसी, कमोडिटीज एंड बीटीसी के बारे में एनालिसिस आ जाती है फ्रेंड। और इस वीडियो को आप कमेंट करके जरूर बताएं कि किस तरीके से ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही फ्रेंड। सो मेरे साथ बने रहने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों, bye bye, take care. And आपका राइट है फ्रेंड पैसे कमाना, और पैसे कमाने का आज ट्रेडिंग से बढ़िया प्लेटफॉर्म वर्ल्ड वाइड कहीं भी नहीं होता है फ्रेंड। तो कोशिश कीजिएगा फ्रेंड Trade with AK के साथ आप एसोसिएट रहें और अपने आप को अपडेटेड रखें। थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।